मैं सोनू निगम जी को सुनता हूँ, रफ़ी जी को सुनता हूँ। sonu sood सर को कहा जाता है कि गरीबों के मसीहा हैं, तो मैं यही चाहता हूँ कि उनकी भी नज़र एक बार मुझ पे पड़े।
नमस्कार, मैं हूं फरहत अफसा और आप देख रहे हैं ek news 24। इस वक्त हमारे साथ हिमांशु यादव है। इन दिनों इनका गाना काफ़ी वायरल चल रहा है। जो भी गाना गाते हैं शो-, सोशल मीडिया में इनका गाय-, गाना वायरल होता है। तो चलिए इनसे हम बात करते हैं और जानते हैं। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपके हमारे चैनल ek news 24 में।
Thank you ma'am, thank you so much.
अ, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप कौन सा गाना गाए थे सबसे पहले जो वायरल हो गया?
मैं गाना गाया था, अ, एक ये भी था, हम्म, नैनों की मत मानियो रे।
काफ़ी अच्छा लगा आपका सॉन्ग। अ, ये बताइए आपने गाना गाने कहाँ से सीखा?
मैंने बचपन से अपनी माँ से सीखा म्यूज़िक। उसके बाद मैं, अ, मैं हाजीपुर में सीखा गुरु देवानंद ठाकुर जी से, और उसके बाद मैं दिल्ली में भी सीखा, वहाँ पे भी, और फिर मैं वहीं पे जॉब करने लग गया।
इंस्पिरेशन क्या है आपका?
देखिए, अ, शुरू से ही, बचपन से ही मतलब मेरी माँ ने मुझे संगीत में रखा और मैंने शुरू से ही मोहम्मद रफ़ी जी को और सोनू निगम जी को स-, हाँ, मैं सुनता रहा उनको हमेशा से।
उनसे इंस्पायर हुए।
तो मतलब बचपन से मेरे घर में भी सभी की एक दिली इच्छा है, ख्वाहिश थी। मेरे पापा भी चाहते थे कि अब मतलब वो अब नहीं रहे इस दुनिया में, तो उनका अपना एक था मतलब कि मैं एक अच्छे प्लेटफॉर्म पे गाऊं, और अभी भी परिवार में सभी लोग यही चाहते हैं।
मतलब आपकी फैमिली वाले आपके सपोर्ट करते हैं और चाहते हैं कहीं ना कहीं कि आप फ्यूचर में सिंगर बने। अ, जैसे कि आपने अभी कहा कि आप जॉब करते हैं, तो क्या आप जॉब करते हैं, किस टाइप का जॉब है?
देखिए, अ, फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसलिए मैं जॉब अभी स्कूल में करता हूँ और वहीं पे मैं बच्चों को सिखाता हूँ और, और उसी से अपना परिवार चल रहा है अभी।
अच्छा, क्लासेस भी देते हैं आप स्कूल में, आप लोगों को सिंगिंग सिखाते हैं और साथ में आप अपना खुद का गाना भी गाते हैं।
जी।
अच्छा, आपने कभी, अ, बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म में ट्राई किए या इंडिया आइडल हो गया ऐसा कुछ?
जी, मैंने खूब ट्राई किया और मेरा कभी किसी चीज़ में सिलेक्शन नहीं हुआ।
अ, आप वहाँ गए तो मतलब क्या बोल के, के आपको रिजेक्ट किया गया?
एक्चुअली वो कुछ बोलते नहीं हैं, <laughs> बस आप ऑडिशन दे के आते हो, अपना हंड्रेड परसेंट दे के आते हो, और सिंपल सी चीज़ें ये होती हैं कि अगर आप सेलेक्ट होते हो तो आपको कॉल आ जाता है, नहीं होते तो आपको नहीं आता।
खैर आप सेलेक्ट नहीं हुए, बट आप जो गाना गाते हैं सोशल मीडिया में जो आप अपलोड करते हैं काफ़ी वायरल होता है, लोगों को पसंद आता है, इसीलिए आप वायरल होते हैं, आपका व्यूज़ जाता है। हमें ये बताइए कि कभी सोनू निगम या sonu sood कभी आपके गाना सुने हैं?
जी नहीं, मुझे नहीं लगता क्योंकि मैं तो हमेशा से ही मतलब कि फ़ॉलो तो करता ही हूँ और मैं जस्ट अपलोड करता हूँ और यही मेरी इच्छा होती है कि कभी वो लोग सुन लें मुझे।
कब से आप गाना गा रहे हैं?
मैं बचपन से ही हूँ मतलब जब मैं सात आठ साल की उम्र में था तब से मेरी माँ ने मुझे सिखाना शुरू किया।
आगे भी मतलब आप कंटिन्यू करेंगे कि या फिर स्विच ऑफ करके कुछ और ज्वाइन करना चाहेंगे?
देखिए मैं म्यूज़िक के लिए मुझे लगता है कि मैं अगर भगवान ने ईश्वर ने इतनी आ, समझ दी है म्यूज़िक के लिए तो मैं इसी चीज़ में आगे अपना भविष्य कंटिन्यू करूँगा।
आपका फेवरेट सिंगर कौन है?
देखिए मैं रैंक मैम नहीं बना पाता हूँ मुझे
फिर भी एक होगा ना जिससे आप बहुत इंस्पायर होते हैं या आपके उनके गाना अच्छा लगता है, आपको सुर अच्छा लगता है, ऐसा कोई?
हाँ हैं ऐसे हैं जैसे आ, मैं सोनू निगम जी को सुनता हूँ रफ़ी जी को सुनता हूँ।
अरे बॉलीवुड में बहुत सारे ऐसे एक्टर हैं, सिंगर हैं जिन जो जिनको वो ले आते हैं उनका किस्मत चमक जाता है। तो ऐसा कोई आपकी नज़र में कोई एक्टर या सिंगर है जिससे आपको कोई उनसे उम्मीद हो?
जी इनफैक्ट इंडस्ट्री में जितने लोग हैं सभी से एक उम्मीद है लेकिन
स्पेशली जैसे सलमान खान हो गया, sonu sood हो गए, ये सब, तो आपको किसी से उम्मीद है?
जैसे sonu sood सर को कहा जाता है कि गरीबों के मसीहा हैं तो मैं यही चाहता हूँ कि उनकी भी नज़र एक बार मुझ पे पड़े मुझे भी सुने तो उनसे मेरी यही गुजारिश है।
ये ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे चैनल ek news 24 के साथ। मैं हूँ फरहत अफ़सा, पटना।